Ready?
Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो कहीं ना कहीं कल से पहले जिन लोगों को kalki के ऊपर डाउट था कि पता नहीं कैसा वीएफएक्स होगा, पता नहीं मेकर्स क्या कर रहे हैं, पता नहीं मेकर्स ने इतना पैसा इस फिल्म पर क्यों बहाया, बहाया भी है या मेकर्स भी सिर्फ आदि पुरुष की तरह बातें कर रहे हैं, तो जितनी भी गाइज ये क्वेश्चन जितने भी लोगों के माइंड में थे कल से पहले गाइज वो सारे के सारे खत्म हो चुके हैं। यस मेरा भाई, अगर आपने इवेंट आने के बाद रिस्पॉन्स देखा हो, देखो गाइज अगर मैं आपको बताऊं तो वीडियो मैं बना रहा हूं सुबह लगभग भाई साहब अभी मतलब कि मॉर्निंग है भाई। अब रात को जो बुज्जी का टीजर आया था वो लगभग नौ के अराउंड आया था, I don't know वही टाइम था कि क्या। अब बहुत से लोगों ने वो टीजर अभी तक नहीं देखा है, ना ही उस इवेंट के बारे में कुछ देखा है एटसेट्रा। अब भी पब्लिक भाई साहब उठना स्टार्ट करेगी, देखना स्टार्ट करेगी तो उसका अलग रिएक्शन आएगा। बट जिन लोगों ने देखा भाई साहब उनका क्या रेस्पॉन्स आया मैं आपको वो बताने वाला हूं। भाई इस इवेंट की वजह से kalki की प्रमोशन पे क्या इफेक्ट पड़ा वो बताने वाला हूं। जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर है उनके बारे में Prabhas ने क्या बोला भाई साहब वो मैं आपको बताता हूं। मजा आने वाला है आपको, मतलब कि आप समझो कि इस इवेंट के बाद पूरा का पूरा खेल ही चेंज हो गया है, पूरा का पूरा कमाल। अब क्या सारा सीन है कंप्लीट देखते हैं, बट उससे पहले वीडियो को लाइक कर दे सारे भाई और चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। अब गाइस देखो सीन ये है कि रात को बुज्जी का टीजर और इवेंट जो है वो बड़े बड़े क्रिटिक्स ने देखा, मतलब कि जो सोशल मीडिया ट्विटर वगैरह पर हैं, उसके अलावा गाइस जो बड़े बड़े पेजेस हैं, आईएमडीबी ले लो, इस तरह के बड़े बड़े गाइस जो पेज, पीवीआर सिनेमा ले लो, इन सारों ने भी गाइस जो देखा और जितनों का भी मैंने गाइस रिएक्शन देखा वो माइंड ब्लोइंग था। यानी कि इससे पहले अमिताभ बच्चन के अश्वत्थामा का भाई साहब टीजर था, नो डाउट उसको भी बाप लेवल रिस्पॉन्स मिला था, क्रेजी लेवल का, लेकिन उसके भी गाइस जो रिव्यूज थे वो हर तरफ से निकल कर नहीं आए थे जितना इस इवेंट को लेकर है। यानी कि हर सोशल मीडिया के ऊपर अगर आप हैं तो दूसरा से तीसरा बंदा जो है वो इस इवेंट के बारे में बात की, उसने बोला कि ये इतना अच्छा है, ये हो गया वो हो गया। फिर भाई साहब यूट्यूब पर के, के ऊपर जाओ तो यूट्यूब के ऊपर तो अभी वीडियोस बनना स्टार्ट होगी ना। बुज्जी के टीजर के रात को ही रिएक्शन आना स्टार्ट हो गए थे, लेकिन अभी मैंने क्या बोला, मॉर्निंग में पब्लिक उठेगी उसको पता चलेगा अच्छा बुज्जी का टीजर आया था तो ये वो और तबाही मचेगी। लेकिन भाई साहब मेकर्स ने ये जो इवेंट है ना, ये करके बता दिया है कि kalki कोई मतलब कि वो फिल्म नहीं है जिसके बारे में हम बोलते हैं कि यार मेकर्स एमी बोल रही हैं पाँच छह पाँच छह सौ करोड़ नजर नहीं आ रहा। लेकिन अब ये इवेंट और बुज्जी का टीजर देखने के बाद क्लियर कट सबको पता चल गया है कि ये कोई नॉर्मल फिल्म बिल्कुल भी नहीं बन रही इंडियन सिनेमा के अंदर। सबसे पहले तो गाइज मैं आ जाता हूं इवेंट के ऊपर ना। इवेंट में गाइज जिस देखो आप यहां से इमेजिन करो, आपको समझ आ जाएगी कि मेकर्स लोगों ने जिस तरीके से इवेंट को बनाया है भाई, देखो ना इवेंट में क्या ही डार्लिंग प्रभास की एंट्री थी। डार्लिंग प्रभास जैसी बुज्जी पर आते हैं तो वो सारे जो फिल्म के कैरेक्टर थे भाई वो आते हैं, जैसे ही ओपन को ओपन होता है बुज्जी का डोर तो गाइस वो सारे गिर जाते हैं, डार्लिंग प्रभास बाहर आते हैं। देखो डार्लिंग, आप मुझे बताओ ना, इससे पहले जो गाइस जो बड़ा इवेंट था वो अगर मैं बोलूं तो शाहरुख की जवान, जवान का था, चेन्नई के अंदर हुआ था, आदि पुरुष की भी टाइम हुआ था, लेकिन उन दोनों पर मतलब कि बड़े इवेंट ना, छोटे इवेंट तो बहुत हुए, ये दो बड़े जो इवेंट थे मूवी की रिलीज के भाई साहब, इन इवेंट पे जो एक्टर्स थे जैसे शाहरुख खान थे और आदि पुरुष में प्रभास थे, तो वो ऐसी नॉर्मल गेटअप में आए हुए थे। लेकिन इधर देखो बुज्जी को इवेंट पर रिलीज किया गया और भाई साहब डार्लिंग प्रभास फिल्म के अंदर बुज्जी को चलाते हुए जिस कैरेक्टर में होंगे, यानी कि जो लुक होगी उस लुक को भी रिवील किया रियल में मेरा भाई। तो ये एक ऐसी बाप लेवल गाइस इन्होंने प्रमोशन किया है ना कि आप सो, और वो छोड़ो, जब भाई साहब मतलब प्रभास की गाड़ी में एंट्री हुई, जब प्रभास जरा गाड़ी घुमाते रहे, बुज्जी घुमाते रहे, फिर वो रुकते हैं, जब बुज्जी से बाहर आते हैं तो फायरवर्क्स, वो फायरवर्क्स गाइस ड्रोन से शूट किया गया है। आप वही देखते तो आपको आइडिया हो जाता कि मेकर्स लोगों ने क्या ही अलग किस्म का खेल दिखा दिया है, मजा आ गया। और फिर सारों के भाई साहब जो इंटरव्यूज थे, यानी कि one of the recent time में ये नंबर वन इवेंट बन चुका है, नंबर वन इवेंट। और मुझे लगता है कि अब इस फिल्म को भी नंबर वन बनने से कोई रोक नहीं पाएगा। अब देखो ना, अगर आपने भाई साहब बुज्जी का टीजर देखा हो तो बुज्जी का जो गाइस टीजर था, आप उसमें सिर्फ बुज्जी को भी छोड़ दो, सबको छोड़ दो, सिर्फ एक चीज नोट करो और वो है वीएफएक्स। यानी कि अक्सर डार्लिंग प्रभास की मूवीज में कंप्लेन ये भी आती है, भाई नहीं वीएफएक्स नहीं था आदि पुरुष का तो वीएफएक्स बिल्कुल ही क्या गुजरा थी। जहां पर डिनेक कंपनी जिसने अभी गाइस लास्ट गॉडजिला एक्स कॉन्ग भाई साहब डियोन उनके वीएफएक्स पर काम किया है, उसने ही इधर kalki की भी वीएफएक्स पर काम किया है। और वो 56 सेकंड का जो गाइस टीजर था वो वीएफएक्स से लोडेड था और एक एक वीएफएक्स शॉट बिल्कुल परफेक्टली मैच कर रही थी। और फिर गाइस डार्लिंग प्रभास ने इंटरव्यू में क्या बोला गाइस मैं आपको वो भी बता दूं ताकि आपको आइडिया हो जाए कि this is something huge मेरा भाई। डार्लिंग प्रभास कहते हैं This is a costliest film. भाई साहब मतलब कि अब देखो डार्लिंग प्रभास ने अगर ये बोला है तो इसका ये मतलब है कि ये डार्लिंग प्रभास के कैरियर की सबसे ज्यादा बज, बड़े बजट की फिल्म है। इससे पहले भाई साहब अगर आप ले लो आदि पुरुष सबसे बड़े बजट की फिल्म थी 500 करोड़, फिर उसके बाद सालार आ जाती है एटसेट्रा, लेकिन ये फिल्म नंबर वन पर है, इसका बजट 600 करोड़ का इस क्रॉस है। तो कहते हैं this is a costliest film. अश्व अश्विनी यानी कि अश्विनी दत्त जो है मतलब producer is a daring producer, कहते हैं is a daring producer. Luckily he had two daughters, Swapna and Priyanka, with the same passion and zeal. They are all inspiring. यानी कि सारे ही भाई साहब जो है ना डेयरिंग भाई साहब जो होते हैं ना डेयरिंग मतलब कि कुछ कर दिखाने वाले ना वो प्रोड्यूसर है, तो मतलब कमाल। और फिर गाइस जो प्रोड्यूसर है अश्विनी दत्त वो कहते हैं kalki two two nine eight kalki two eight nine eight E D is a small film, कहते हैं is a small film till the release, यानी कि रिलीज ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून से पहले पहले ये एक छोटी सी फिल्म है। Once it release then it's going to go really big, यानी कि ये रिलीज होने से पहले छोटी सी फिल्म है, लेकिन जब ये रिलीज हो जाएगी तो ये इतनी बड़ी हो जाएगी कि गाइस आप लोग सोच भी नहीं पाओगे। तो खैर दोस्तों कल का इवेंट जो था जितना मैंने सोचा था, मतलब कि मैं अगर अपना पर्सनली बताऊं तो पिछले एक हफ्ते से मैं भी बुज्जी बुज्जी सुना था, और बुज्जी भी देखो ना मतलब कि दो टायर आगे एक टायर पीछे, और फ्रंट से भाई साहब ऐसी लुक है कि ऐसे लगता है कि ये बैक से लुक है। तो एक अलग ही भाई साहब बुज्जी को भी लोगों ने डिजाइन किया, और स्पेशली टीजर के अंदर जब बुज्जी उड़ती है तो ऐसे लगता है कि ये रियल है, मतलब कि ये कार नहीं ये रियल है। और फिर उसको असली में बनाना, असली में सात करोड़ में सारा तैयार करना और फिर उसको इवेंट पर लाना, तो ये भाई क्या करते हो। सो, मजा आने वाला है। आप लोग मुझे बताओ आपके लिए इवेंट कैसा रहा और इवेंट में सबसे बेस्ट चीज आपके लिए क्या थी। अभी तक के लिए इतना ही। होप सबको वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अगली आने वाली थैंक्स फॉर वॉचिंग।